अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to the kitchen का ज़ायका। तो आज हम आ गए हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी के साथ, यानी ब्रेकफास्ट रेसिपी हम बना रहे हैं। हम बना रहे हैं यहाँ पे barbatti और आलू का सूखी सब्ज़ी। तो barbatti हमारी कुछ इस तरह से दिखती है, इसको लॉन्ग बीन्स भी कहा जाता है, काउ पीस बोलते हैं, लोबिया बोलते हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें कि आप के शहर में इसको क्या बोलते हैं। मैं यहाँ पे तीन कटे हुए आलू ले रही हूँ, थोड़े से मोटे मोटे मैंने कट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको हमने अच्छे से चॉप करके रख लिया है। तो बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनने वाली है, तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिए। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। एक पैन लेंगे, इसमें हम डालेंगे तीन से चार स्पून ऑयल के। जब ऑयल गर्म हो जाएगा उसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। नेक्स्ट हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए प्याज और अच्छे से इसको शैलो फ्राई कर देंगे, ज़्यादा इसको ब्राउन ना करें। नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच हल्दी हम डालेंगे। अच्छे से मिक्सअप करेंगे ताकि जो अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल होती है वो चली जाए। तो दो मिनट तक हम इसको मिक्सअप करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर हम इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे। हमने आलू को क्यूब्स के शेप में कट कर लिया है, आप अपने पसंद के कोई भी शेप में कट कर सकते हैं। तो ये जो सब्ज़ी हम बना रहे हैं वो हमारे ब्रेकफास्ट में यानी कि रोटी पराठा में बहुत टेस्टी लगता है, आप ज़रूर ट्राई करें। तो अच्छे से इसको मिक्सअप कर देंगे और इसको हम ढक देंगे पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पे और फिफ्टी परसेंट इसको हम गला लेंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए ओपन करके देखते हैं। तो जो आलू है वो तकरीबन गल चुके हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्सअप करेंगे और नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें एक चम्मच धनिया का पाउडर। इसमें मैंने गरम मसाले मिक्स करके पीसा हुआ था। एक चम्मच हम डाल रहे हैं इसमें लाल मिर्च। अगर आपके पास अलग से गरम मसाला है वो आप डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच हम डालेंगे यहाँ पे ज़ीरा पाउडर और अच्छे से हम इसको मिक्सअप करेंगे ताकि जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो मिक्सअप हो जाए। बहुत जल्दी हमारी ये सब्ज़ी बन जाती है। नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें तीन से चार हरी मिर्च और हम डालेंगे यहाँ में कटे हुए barbatti यानी कि लॉन्ग बीन्स। अगर आपके पास लॉन्ग बीन्स नहीं है तो आप नॉर्मल जो बीन्स मिलते हैं वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्सअप करेंगे।
अब इसको हम ढक देंगे और पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पे और इसको अच्छे से गला लेंगे आलू के साथ। तो चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन निकाल के देखते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारी जो barbatti है और आलू है अच्छे से गल चुका है। लास्टली हम इसमें गार्निश करेंगे खूब सारे धनिया की पत्ती के साथ। अच्छे से मिक्सअप करेंगे दो से तीन मिनट तक के लिए। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हमारी ये सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। अब नेक्स्ट हम इसको ढक देंगे और दो मिनट तक के लिए, ताकि जितने भी मसाले हैं और धनिया की पत्ती है वो अच्छे से मिक्सअप हो जाए। तो फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पे जो आलू और barbatti की जो सब्ज़ी है वो बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है, यानी कि लॉन्ग बीन्स की जो सब्ज़ी है वो बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो जल्दी से इसको गर्मा गर्म अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं, खाएं और खुश रहें। और जल्दी से मेरे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने तो इसको एंजॉय किया है रोटी और पराठे के साथ। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें कि आपने इसको किस तरह से एंजॉय किया है। Thanks for watching.